Hello दोस्तों, कैसे आप लोग? दोस्तों, उत्तर प्रदेश में युवाओं के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी आ रही है। इस वैकेंसी का इंतजार बहुत सारे उत्तर प्रदेश में युवा कर रहे थे, क्योंकि बहुत सारे लोगों का सपना होता है कि पुलिस में जॉब करने के लिए, इंस्पेक्टर बनने के लिए, प्लाटून कमांडर बनने के लिए। तो उत्तर प्रदेश की जो संस्था है, जो आपका UPPRB Uttar Pradesh Uttar Pradesh police recruitment and promotion board ने लेटेस्ट वैकेंसी नोटिफाई कर दी है, जो कि है एसआई सब इंस्पेक्टर और प्लाटून कमांडर के लिए। तो आज के इस वीडियो में बात करेंगे इसी के डिटेल्स के बारे में, क्योंकि इसमें बहुत सारी चीज़ें होती हैं, आपका रिटर्न भी होता है, फिजिकल्स होते हैं, इंटरव्यू होते हैं, तो सारे डिटेल्स की बात करेंगे आज इस वीडियो में। तो लेट्स do it. दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले अभी तो हमारे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर सब्सक्राइब कर ले, अगर आप चाहते हैं कि आप टाइमली इस तरह की जॉब्स की अपडेट मिल जाए, गवर्नमेंट जॉब्स की अपडेट्स हो या प्राइवेट जॉब्स की या वर्क फ्रॉम होम जॉब्स की। और हाँ, सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन जरूर दबा दीजिएगा, जिससे आपको नोटिफिकेशन मिस नहीं होगी और आप राइट जॉब की इन्फॉर्मेशन राइट टाइम पर आपको मिल जाएगी। दोस्तों हाँ, इस वीडियो को दूसरों पास शेयर जरूर करिएगा, क्योंकि बहुत सारे लोग इस वीडियो का या इस वैकेंसी का वेट कर रहे होते हैं, तो सबको इन्फॉर्मेशन मिलनी चाहिए। दोस्तों बात करते हैं इसकी वैकेंसी के बारे में। दोस्तों जैसे जैसा कि आप जानते हैं कि उत्तर प्रदेश में बहुत सारे डिपार्टमेंट जो पुलिस का है, बहुत सारी ज़रूरत पड़ती है, तो कई बार जो होती है भर्ती भर्तियाँ बहुत सारी दिक्कतें होती है, उसको वजह से लेट होता है। तो अब तक ये सबसे बड़ी भर्ती ये होने जा रही है। जो लास्ट टाइम आपकी भर्ती हुई थी ऑलमोस्ट थ्री तीन हज़ार तीन साढ़े तीन हज़ार रुपये सब इंस्पेक्टर की हुई थी, लेकिन ये जो वैकेंसी हो रही है ये almost nine thousand five hundred thirty four vacancy है, मतलब बहुत ह्यूज अमाउंट है। दोस्तों बात करते हैं अब इंपॉर्टेंट डेट्स की। तो जो एप्लीकेशन स्टार्ट हो रही है फिल करने के लिए, जान, जानते हैं कि आप आजकल सारा एप्लीकेशन जो है ऑनलाइन ही होता है, तो इसका भी ऑनलाइन ही होगा। तो इसकी जो स्टार्टिंग डेट हो रही है आपकी एक अप्रैल दो हज़ार इक्कीस से स्टार्ट होगी, और जो लास्ट डेट अप्लाई करने की है ये आपकी तीस अप्रैल, यानी पूरा अप्रैल का मंथ आपको मिलेगा अप्लाई करने के लिए, और फीस डिपॉजिट करने का भी जो लास्ट डेट है वो भी तीस अप्रैल है। अब दोस्तों बात करते हैं दूसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट जो होता है फैक्टर की फ़ीस कितनी जमा करनी पड़ेगी, क्योंकि एक फ़ीस बहुत बड़ा मैटर होता है हर एग्जाम को देने के लिए। तो इसमें जो जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट्स हैं उनके लिए जो फीस का अमाउंट है फोर हंड्रेड रुपीज़ है। एससी एसटी कैंडिडेट्स जो है उनके लिए भी फोर हंड्रेड है, और जो फीमेल्स कैंडिडेट्स हैं उनके लिए भी फोर हंड्रेड, यानी जो भी सारी कैटेगरीज के लिए फोर हंड्रेड ही किया गया है, किसी के लिए स्पेशल छूट इसमें नहीं दी गई है। दूसरा, आप फीस का पेमेंट जो है किसी माध्यम से कर सकते हैं, डिजिटल पेमेंट आप कोई भी यूज़ कर सकते हैं, इंटरनेट बैंकिंग हो, चाहे डेबिट कार्ड हो, चाहे क्रेडिट कार्ड हो, चाहे वॉलेट हो। दोस्तों अब बात करते हैं वैकेंसी डिटेल्स की। तो जो वैकेंसी डिटेल जो सब इंस्पेक्टर की पोस्ट है इसमें आपको है nine thousand twenty seven post total. Platoon commander इसमें से होंगे आपके 484 और फायर ऑफिसर होंगे 23। टोटल आपको जो वैकेंसी हो रही है 9534 हो रही है। बात करते हैं इससे क्वालिफिकेशन की, तो क्वालिफिकेशन में जिन लोगों ने ग्रेजुएशन किया हुआ किसी भी कॉलेज से, किसी भी यूनिवर्सिटी से, वो लोग इस पोस्ट के लिए एलिजिबल है, यानी आप सारे पोस्टों के लिए अप्लाई कर सकते हैं।
चाहे एसआई हो, चाहे प्लाटून कमांडर हो, चाहे फायर ऑफिसर हो। अब बात करते हैं वैकेंसी डिटेल्स जो है कैटेगरी वाइज कि किस कैटेगरी में कितनी वैकेंसीज है। तो जो सब सब इंस्पेक्टर पोस्ट के इसमें जो जनरल कैटेगरी है उसमें 3613 वैकेंसीज हैं, ईडब्ल्यूएस के लिए आपके 902 वैकेंसीज हैं, ओबीसी के लिए आपका two thousand four hundred thirty three thirty seven vacancies है, एससी के लिए आपका one thousand eight hundred ninety five vacancy है, एसटी के लिए आपका 180 वैकेंसी है। टोटल आपका ये वैकेंसी हो रही है 9027। प्लाटून कमांडर में बात करते हैं, जनरल के लिए आपका 194 वैकेंसीज है, ईडब्ल्यूएस के लिए 42 8 वैकेंसी है, ओबीसी के लिए आपका 131 है, एससी के लिए आपका 101 है, एसटी के लिए 10 है। इस तरीके से टोटल वैकेंसी आपकी हो रही है। प्लाटून कमांडर 484। अब बात करते हैं फायर ऑफिसर, तो जिसमें जनरल के लिए 10 सीट्स हैं, ईडब्ल्यूएस के लिए 2 सीट्स हैं, ओबीसी के लिए 6 हैं, एससी के लिए 5 हैं, एसटी के लिए कोई सीट नहीं है इसमें। तो टोटल वैकेंसी आपकी हो रही है 23। दोस्तों बात करते हैं फिजिकल क्राइटेरिया के, क्योंकि आप जानते हैं कि जो एसआई की या पुलिस की वैकेंसी होती है इसमें दो तरह के टेस्ट होते हैं आपको, फिजिकल प्लस रिटर्न। तो बात करते हैं सबसे पहले फिजिकल की। तो फिजिकल में जो मेल कैंडिडेट्स हैं एससी जनरल कैटेगरी के, ओबीसी के और एससी के, इनकी जो हाइट होनी चाहिए वन मिनिमम हाइट जो 168 सेंटीमीटर होनी चाहिए और जो चेस्ट होना चाहिए मिनिमम 79 सेंटीमीटर होना चाहिए। और उसको एक्सपेंड करना होता है क्यों पाँच पाँच सेंटीमीटर आपको चेस्ट को फुलाना होता है तो आपको फुलाना पड़ेगा। देन रनिंग जो इसमें होती है, क्योंकि फिजिकल में रनिंग होती है तो 4.8 किलोमीटर रनिंग आपको कंप्लीट करनी है विद इन 28 मिनट्स। ठीक वैसे ही मेल कैंडिडेट्स जो एसटी कैटेगरी के हैं उनके लिए जो हाइट है वो आपका 160 सेंटीमीटर्स हैं और जो चेस्ट होना चाहिए वो 77 सेंटीमीटर होना चाहिए। और उनके लिए भी उन रनिंग उन, उनके लिए भी सेम है 4.8 किलोमीटर जो कि है 28 मिनट से कंप्लीट करना है। बात करते हैं फीमेल कैंडिडेट्स की हैं जो, जो जनरल ओबीसी और एससी कैटेगरी है, जो इनकी हाइट होनी चाहिए 152 सेंटीमीटर होनी चाहिए, चेस्ट इनके लिए कोई नहीं है, इनकी रनिंग भी 2.4 किलोमीटर होनी चाहिए with in 16 minutes. Female candidates की जो एसटी से बिलोंग करती हैं उनकी हाइट भी आपकी 147 सेंटीमीटर होनी चाहिए और इनकी रनिंग भी 2.4 रनिंग 2.4 किलोमीटर होनी चाहिए विद इन 60 मिनट्स। तो दोस्तों अभी से तैयारी करना शुरू कर दिए फिजिकल का, क्योंकि अभी एप्लीकेशन स्टार्ट होने में आपका ऑलमोस्ट वन मंथ है, तब तक आप फिजिकल, क्योंकि फिजिकल में काफ़ी आपको स्टेमिना चाहिए होता है, तो उसके लिए अभी से तैयारी करना शुरू कर दीजिए। अब बात करते हैं दूसरा प्रोसेस एज लिमिट की। एज लिमिट में आपका मिनिमम जो एज होनी चाहिए 21 ईयर्स होना चाहिए और मैक्सिमम जो एज होनी चाहिए आपकी 28 ईयर्स होना चाहिए। इसके बाद जो आपकी एज का रिलैक्सेशन है वो एज पर गवर्नमेंट नॉर्म्स जो आपके जनरल जो एस सी एस टी के लिए आपको 5 ईयर्स और ओबीसी के लिए 3 ईयर्स मिलते हैं, वो सारी चीज़ें इसमें एप्लीकेबल हैं। जो एज की गणना होगी आपकी 1 जुलाई 2021 के अनुसार होगी, ध्यान रखिएगा। इसका मतलब ये होता है कि आपने 1 जुलाई उन्नीस सौ तिरानवे से लेकर 1 जुलाई 2000 के बीच की आपमें डेट ऑफ बर्थ होनी चाहिए। अब दोस्तों बात करते हैं रिटन एग्जामिनेशन की। दोस्तों रिटन एग्जामिनेशन जो होता है इसमें 400 अंकों का रिटन एग्जामिनेशन होगा जो ऑलमोस्ट आपका 2 आवर्स का होगा, जिसमें आपके 100 100 मार्क्स के अलग अलग क्वेश्चंस होंगे, जिसमें आपके सामान्य हिंदी या जनरल हिंदी आप कह सकते हैं 100 मार्क्स का होगा। फिर सम, जो एक जनरल अवेयरनेस होता है संविधान के मूल विधि के के लिए, तो उसमें आपका उसमें भी आपका हंड्रेड मार्क्स के होंगे। फिर संख्यात्मक मानसिक योग्यता परीक्षा, जिसको मेंटल एबिलिटी भी आप कहते हैं, हंड्रेड मार्क्स का आपका होगा। देख मानसिक अभिरुचि एंड बुद्धिलब्धि परीक्षा, तार्किक तार्किक परीक्षा या क्वांटिटिव एप्टीट्यूड भी आप किसको कहते हैं, जिसमें आपको हंड्रेड मार्क्स का होगा। टोटल आपके फोर हंड्रेड मार्क्स के एग्जाम्स होंगे। अब जो इसका एग्जाम का पैटर्न, एग्जाम का पैटर्न जितने भी, जितने भी लोग अप्लाई करते हैं उसके हिसाब से तय किया जाएगा कि एग्जाम कैसे किया जाएगा। मे बी आप, आपका एग्जाम जो है ऑनलाइन ही होगा इसका भी, तो उसमें आपका जो अगर, अगर ज़्यादा कैंडिडेट्स होते हैं तो आपका अलग अलग पालियों में, लेकिन ट्राई ये किया जा रहा है इसमें कि एक ही दिन सारे एग्जाम्स हो जाए बार बार। और कभी कभी आप देखते हैं कभी पेपर लीक हो गया, कभी ये प्रॉब्लम आ गई, कभी उस प्रॉब्लम को रेक्टिफाई करने के लिए ट्राई ये किया जा रहा है कि एक ही दिन में सारे पेपर्स को हो जाए, चाहे उसके लिए अलग अलग पाली करना पड़े, क्योंकि आपका दो घंटे का पेपर है तो कई सारे टाइम मिल, आपको मिल जाता है इसमें। दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है रिटर्न का, जो आपको ध्यान देने वाली बात है कि जो चार पेपर्स होंगे हर पेपर्स में आपको इंडिविजुअल एटलीस्ट 35% मार्क्स लाने कंपलसरी है, यानी थर्टी, थर्टी फाइव परसेंट मार्क को मार्क्स चाहिए चाहिए और देन कंबाइन आपको एटलीस्ट 50% मार्क्स चाहिए, तभी आप क्वालिफाई कर पाएंगे नेक्स्ट राउंड के लिए, अदरवाइज आप क्वालिफाई नहीं कर पाएंगे। दोस्तों इस तरीके से आपका फिजिकल होने के बाद, रिटर्न होने के बाद, क्वालिफाई करने के बाद फिर आपका लिस्ट जो है गवर्नमेंट जारी करेगी, उस जिस पे आपको, जिस पे आपको मेडिकल कराना पड़ेगा उस पर आपका चयन हो पाएगा। तो दोस्तों ये था पूरा डिटेल आपका यूपीएसआई या प्लाटून कमांडर की वैकेंसीज के बारे में। इसके अलावा भी कोई और डिटेल्स आपको इस वैकेंसी के बारे में चाहिए तो आप कमेंट बॉक्स में लिख के जरूर बताइएगा, मैं ट्राई करूंगा उसको सॉल्व करने के लिए, क्योंकि बहुत बड़ी वैकेंसी है और बहुत ज़्यादा लोगों को खुशी होगी इस पर। मैं और कोशिश करूंगा कि इस पर और इन्फॉर्मेशन आपको शेयर कर सकूं ताकि आपको जितनी आसानी हो सके। और हाँ, इस वीडियो को जितना हो सके अपने फ्रेंड्स के पास जरूर शेयर करिएगा ताकि वो लोग भी इसको अप्लाई कर ले, क्योंकि बहुत सारे लोग इस वैकेंसी को वेट कर रहे थे। तो पूरा वीडियो देखने के लिए प्यारपूर्वक धन्यवाद।